Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, this is a new video in our Industrial Relations 2023 playlist and इसके अंदर हम Seventh Pay Commission के रिकमेंडेशंस डिस्कस करेंगे। पिछले वाली प्लेलिस्ट के अंदर ये वाला वीडियो नहीं था और मैं अब दोबारा रिपीट कर दूं क्योंकि एग्जाम पास है। जो, अ, पिछले साल वाला प्लेलिस्ट है उसके अंदर अराउंड 45 वीडियोस हैं, वो भी देखने हैं और करंट प्लेलिस्ट भी देखने हैं, वो भी, अ, इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है उसके अंदर, क्योंकि जो लेक्चर्स हैं जैसे, अ, जो आपके कोड्स वगैरह उसके अंदर मैंने कवर किए हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, तो वो भी देख लेना। Seventh Pay Commission recommendations हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। पीडीएफ फाइल्स लेक्चर के आपको पता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स लास्ट के लास्ट के 18 दिन के अंदर ये एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। 300 रुपये का ये कोर्स पड़ता है आपको, मार्केट में इससे सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा। और industrial relation, labour law, Social Security और GAP जो आपका 35 से 40 नंबर का पेपर है वो इसके अंदर आपको, अ, मिलेंगे और सारे इंपॉर्टेंट और अच्छे क्वेश्चंस हैं। UPSC EPFO code use करके आपको 50% ऑफ मिलता है और अगर आप ये लेते हो तो आपको पीडीएफ फाइल्स के लिए भी अलग से सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। So this is high time कि आप इस कोर्स को लें। Seventh Pay Commission के बारे में जानते हैं तो Seventh Pay Commission जो है, अ, फरवरी 2014 के अंदर इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। अभी लेटेस्ट पे कमीशन यही है आपका, ठीक है, तो इसीलिए इसकी रिकमेंडेशंस इंपॉर्टेंट है जो डायरेक्टली पेपर में पूछी जा सकती हैं। जस्टिस ए के माथुर और 3 और मेंबर्स थे। जस्टिस ए के माथुर इसके चेयरमैन थे। काम वही था कि कैसे, अ, पे पेंशन में, अ, जो है चेंजेस आने चाहिए, रिव्यूज़, अ, करना था उसको, और गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ की एफिशिएंसी को कैसे इस तरीके से इंप्रूव किया जाता है। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट नवंबर 2015 में सबमिट की और इसकी रिकमेंडेशंस 1 जनवरी 2016 से लागू में लाई गई। तो ये तो बेसिक सी बात है। अब मेजर रिकमेंडेशंस हमने देखनी है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो मिनिमम पे, मिनिमम पे जो है इसमें एक्रॉइड, अ, फार्मूला के बेसिस के ऊपर मिनिमम पे को है कैलकुलेट किया गया है। अब जैसे एक बार एक क्वेश्चन पूछ लिया था मैंने, अपने टेस्ट के अंदर भी डाला है ये क्वेश्चन जो आपके एमसीक्यू कोर्स है कि एक्रॉइड फार्मूला किस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए आता है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एक एग्जाम में, यूजीसी वगैरह के एग्जाम्स में पूछा गया है। सो मिनिमम पे कैलकुलेशन के लिए होता है और Seventh Pay Commission ने भी इस फार्मूला को यूज़ किया। फार्मूला की टेक्निकलिटीज़ में अपने को जाने की जरूरत नहीं है। तो मिनिमम पे, अ, इस फॉर्मूला के बेस पे सेट किया और इन्होंने बोला है कि मिनिमम पे जो है सरकार के अंदर 18,000 पे पर मंथ। तो ये देखो अब ये डायरेक्टली क्वेश्चन वो पेपर के अंदर पूछ सकता है कि as per the Seventh Pay Commission जो मिनिमम पे है गवर्नमेंट के अंदर वो कितनी होनी चाहिए, 18,000 पे प्रति महीना। इंपॉर्टेंट हो गया। मैक्सिमम पे है 2,25,000 per month for apex scale, ठीक है, यानी कि टॉप पोस्ट, और कैबिनेट सेक्रेटरी के लिए 2,50,000 या कैबिनेट सेक्रेटरी के जो सेम पे लेवल के ऊपर है।
पे स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो कमीशन ने जो पहले ना ग्रेड पे होता था, ग्रेड ए ग्रेड बी ऐसे होता था ना, तो इसके बारे में कमीशन को बहुत अच्छी फीलिंग नहीं थी। उन्होंने कहा यार ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, ठीक है। और ग्रेड पे की जगह जो पे मैट्रिक्स का एक नया सिस्टम जो है वो लेकर के आए, तो ग्रेड पे को अब खत्म करके पे मैट्रिक्स का सिस्टम जो है वो आ गया है। एनुअल इंक्रीमेंट, तो कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में बोला कि जो एनुअल इंक्रीमेंट होना चाहिए वो तीन परसेंट का होना चाहिए, ठीक है। तो तीन परसेंट का एनुअल इंक्रीमेंट रेट है, ये भी आप पॉइंट जो है वो ध्यान में रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन, जिसको modified assured career progression scheme बोला जाता है, एम ए सी पी। अब परफॉर्मेंस बेंचमार्क जो है करियर प्रोग्रेशन के लिए उसको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक तरीके से कर दिया गया है, गुड से वेरी गुड के ऊपर लेकर के गया गया उसे, ले जाया गया उसे, okay. And annually increment, commission ने क्या बोला कि एनुअल इंक्रीमेंट आप उन एम्प्लॉयज़ को नहीं देंगे जो अपने बेंचमार्क को मीट नहीं करते, ठीक है। तो मॉडिफाइड एश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन के जो बेंचमार्क्स हैं उनको मीट करोगे तभी आपको जो है आपका एनुअल इंक्रीमेंट मिलेगा, या जो रेगुलर प्रमोशन मिलनी है वो आपको तभी मिलेगी जब आप अपने एम ए सी पी के जो बेंचमार्क्स हैं वो पूरे करते हैं। पहले बीस साल में सर्विस के ये रूल रहेगा कि एम ए सी पी या जो परफॉर्मेंस बेंचमार्क है उसको फुलफिल करो तभी आपको आपका इंक्रीमेंट भी मिलेगा और तभी आपको आपके प्रमोशन भी मिलेंगे। कैडर रिव्यू, कैडर रिव्यू में इन्होंने सिस्टमेटिक चेंज रिकमेंड किया, स्पेशली ग्रुप ए ऑफिसर्स के लिए। अलाउंसेस की अगर हम बात करें तो पहले मल्टीपल अलाउंसेस हुआ करते थे सरकारी नौकरियों में ना, स्पेशली इन्होंने अराउंड फिफ्टी टू अलाउंसेस को तो ख़त्म ही कर दिया, एबॉलिश कर दिया, और बाकी थर्टी सिक्स अलाउंसेस को इन्होंने कहा कि उनको आप अलग-अलग हेडिंग्स की जगह क्लब कर दिया, ठीक है, सिंगल, ताकि जो लिस्ट है वो छोटी हो जाए अलाउंसेस की। हाउस रेंट अलाउंस, तो कमीशन ने देखो बेसिक पे को रिवाइज कर दिया, बेसिक पे को बढ़ा दिया है। तो कमीशन ने क्या रिकमेंड किया है कि जो हाउस रेंट अलाउंस है वो at the rate of twenty four percent, sixteen percent and eighteen percent provide किया जाए X Y and Z. Comparatively पिछले पे कमीशन से हाउस रेंट अलाउंस कम किया गया क्योंकि बेसिक पे बढ़ा दिया गया। Central government employees group insurance scheme, तो जो कंट्रीब्यूशन का रेट है और जो इंश्योरेंस कवरेज है उसको बहुत समय से वो अनचेंज था, अब उसको एनहेंस कर दिया गया। देखो <clears throat> अगर मैं आपकी बात करूं जो प्रेजेंट था उसमें मंथली सिर्फ एक सौ बीस रुपये डिडक्ट होते थे। अगर किसी एम्प्लॉय का जो ग्रेड है वो टेन एंड अबव है, सिक्स टू नाइन में साठ कटते थे, एक से पाँच में तीस कटते थे, बहुत कम डिडक्शन था। और इंश्योरेंस का जो कवरेज था वो भी कितना लो था, टेन एंड अबव वाले का सिर्फ एक लाख बीस हज़ार का इंश्योरेंस था। तो अब ये नए पे कमीशन ने क्या बोला कि यार बढ़ाओ, तो अब टेन एंड अबव वाले का मंथली डिडक्शन पाँच हज़ार का हो जाएगा और इंश्योरेंस अमाउंट पचास लाख तक का हो गया प्रेजेंट टाइम्स के हिसाब से। पर ये टेबल सा याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए था।
उसके बाद पेंशन की अगर हम बात करें तो कमीशन ने रिवीजन के ऊपर कहा है कि पेंशन को भी आप रिवाइज करें और ये सिविल एम्प्लॉयज़ के लिए भी होना चाहिए, जो आपके सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं उसके अंदर भी, डिफेंस पर्सनल के लिए भी, जो एक एक दो हज़ार सोलह से पहले रिटायर हुए हैं, ठीक है। तो बेसिकली किस लिए था, ताकि पास्ट पेंशनर और करंट रिटायरीज, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी ना कि जो पहले रिटायर हो गए उनको जो पेंशन मिल रही है वो पहले के रेट्स के हिसाब से ही मिल रही है, करंट इन्फ्लेशन वगैरह का एडजस्टमेंट उसमें नहीं हो रहा। तो यहाँ पर जो कमीशन था उसने क्या बोला कि नहीं, आप पैरिटी पर लेकर के आए, ठीक है, जिन्होंने सेम, अब किसी ने 20 साल सर्व किया है 1971 से 1971 से 1991, और किसी ने सर्व करके रिटायर हुआ है वो 2016 के अंदर ही। अब 2016 वाले ने भी 20 साल फॉर एग्जांपल काम किया, लेकिन उसकी पेंशन कहीं गुना ज़्यादा थी 1991 वाले से, तो वो पैरिटी पर यहाँ पर लाने की बात यहाँ पर होगी। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट हम ग्रेचुटी की। तो ग्रेचुटी की सीलिंग के अंदर भी एनहेंसमेंट हुई है। पहले 10 लाख रुपए मैक्सिमम ग्रेचुटी होती थी, अब 20 लाख कर दी गई है, ठीक है। एंड जो सीलिंग है ग्रेचुटी की, it may be raised by 25% whenever dearness allowances rises by 50%। तो जब भी ग्रेचुटी की जो सीलिंग है ये 20 लाख वाली, कमीशन ने क्या बोला कि आप इसको, सरकार को बोला कि आप इसको 25% से रेज कर सकते हो जब आपको ऐसा लगे कि जो डीए है बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन, जब डीए बढ़ रहा है वो 50% हो चुका है, तो आप ग्रेचुटी को भी इंक्रीज कर दो। Disability pension for armed forces, तो कमीशन ने बोला कि देखो जी जो डिसेबिलिटी पेंशन है उसमें स्लैब बेस्ड सिस्टम को ख़त्म किया जाए, ठीक है, उसके ऊपर वापस आया जाए। पहले क्या होता था, डिसेबिलिटी कितनी हुई है उसके बेसिस पे मिलती थी पेंशन, बट इस उन्होंने इसको ख़त्म करने की बात की है। और ex gratia lump sum compensation to next of kin, तो कमीशन ने क्या बोला कि लमसम कंपेंसेशन जो मिलता है अगर डेथ हो रही है related to performance of duty, तो उस केस में जो कंपनसेशन है उसके रेट को रिवाइज इन्होंने किया। एंड जो बेसिकली कंपनसेशन पहले डिफेंस फोर्सेस पर्सनल को मिलता था when they use to die during service, अब वो सी ए पी एफ पर्सनल को भी मिले और उसके अंदर भी जो कंपनसेशन रेट है वो अच्छा अप्लाई हो। साथ ही साथ पहले क्या होता था, देखो फौजी या आर्मी में जब कोई मरता है, शहीद होता है, तो उसको मिलता था मार्टिर का status, but central armed police forces आए दिन नक्सल अटैक्स के अंदर हमारे कितने सारे सी ए पी एफ के जवान शहीद होते हैं, उनको मार्टिर स्टेटस नहीं मिलता था। तो सी ए पी एफ पर्सनल को भी मार्टिर स्टेटस देने की बात इन्होंने की। जैसे डिफेंस के लोगों को शहीदी का स्टेटस मिलता है वैसे ही सी ए पी एफ के लोगों को भी मिले। न्यू पेंशन सिस्टम, तो कमीशन ने बोला कि देखो एन पी एस के अंदर बहुत सारे ग्रीवियंसेस हैं, तो इन्होंने बोला कि एन पी एस के अंदर एक स्ट्रॉन्ग ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म होना चाहिए, ठीक है। एंड रेगुलेटरी बॉडीज़ के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं, रेगुलेटरी बॉडीज़ के जो चेयरपर्सन्स हैं, उसमें इन्होंने बोला कि जो पे पैकेज होना चाहिए वो साढ़े चार लाख होना चाहिए चेयरमैन का, और जो बाकी के मेंबर्स हैं उनका चार लाख रुपए महीने तक का।
परफॉर्मेंस रिलेटेड पे तो कमीशन ने बोला कि परफॉर्मेंस रिलेटेड पे को हम लेकर के आएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए, ठीक है। इसके अंदर ये देखा जाएगा क्वालिटी कैसी है, एनुअल परफॉर्मेंस कैसी है, और उसके हिसाब से आप परफॉर्मेंस रिलेटेड पे जो है वो प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। और कमीशन ने बोला कि धीरे धीरे जो बोनस की स्कीम है ना, अभी आप एम्प्लॉयज़ को एनुअल बोनस देते हो, धीरे धीरे ये बोनस को हम चेंज कर देंगे परफॉर्मेंस रिलेटेड पे में, ताकि ओवरऑल परफॉर्मेंस और एफिशिएंसी जो है वो एम्प्लॉयज़ की इंप्रूव हो। एडवांसेस की बात करें तो सबसे पहले तो कमीशन ने नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग एडवांसेस को कंप्लीटली खत्म कर दिया है, ठीक है। पहले बहुत सारे एडवांसेस ऐसे होते थे जिसमें एम्प्लॉय को इंटरेस्ट कोई नहीं पे करना होता था, तो ऐसे सारे एडवांसेस, ऐसे सारे लोन्स एम्प्लॉयज़ के लिए ख़त्म कर दिए गए हैं, ठीक है। और इंटरेस्ट बियरिंग एडवांसेस में सिर्फ पर्सनल कंप्यूटर एडवांस और हाउस बिल्डिंग एडवांस को रिटेन किया गया है, ठीक है जी। एंड हाउस बियरिंग एडवांस को 25 लाख से बढ़ा, अ, 25 लाख का कर दिया गया है, साढ़े सात लाख रुपए की पहले लिमिट होती थी, अब बढ़ा करके 25 लाख कर दिया गया है। So these were the quick important recommendations. पूरी सेवन्थ Pay Commission की रिपोर्ट उठाकर पढ़ने मत बैठ जाना, इतने में से ही आएगा, आएगा तो सवाल, ये भी गारंटी है, ठीक है। चलिए मिलेंगे अब नेक्स्ट क्लास में, टेक केयर एंड बाय।